हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हरियाणा से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कौन सा जिला सबसे आखिर में बना? तो जो जिला सबसे आखिर में बना है वो है चरखी दादरी, और चरखी दादरी जो है वो हरियाणा का बाईसवां जिला बना है। ठीक है, अगला देखिए, यह किसकी मान्यता है कि गुरु जम्बेश्वर भगवान विष्णु के अवतार थे? तो ये जो मान्यता है ये है बिश्नोई समाज की। ठीक है, तो आंसर होगा बिश्नोई। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र स्थित बिरला मंदिर किस सरोवर के निकट है? ठीक है, तो बिरला मंदिर जो है वो किस सरोवर के निकट है? ब्रह्म सरोवर के निकट है। के एम पी का पूर्ण रूप क्या है? के से कुंडली, एम से मानेसर और पी से पलवल, ये है इसका पूर्ण रूप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने चंद्रगुप्त मौर्य को मगध का शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया था? तो इसका आंसर होगा कौटिल्य। कौटिल्य के और नाम भी याद रखिए, जैसे चाणक्य और विष्णुगुप्त, ये भी इसके ही नाम है, तो किसी भी नाम से आए तो आंसर यह होगा। ठीक है, अगला देखिए, रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक का जन्म हुआ, साक्षी मलिक का जन्म हुआ तीन सितंबर उन्नीस सौ बानवे को। नेक्स्ट है, ग्रीक राजदूत मैगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी? मैगस्थनीज ने लिखी थी इंडिका। हरियाणा का राजकीय वृक्ष कौन सा है? राजकीय वृक्ष जो है हरियाणा का वो है पीपल का पेड़। ठीक, बड़खल झील हरियाणा के किस जिले में स्थित है? ये बड़खल झील जो है वो हरियाणा के फरीदाबाद जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अमर काव्य महाभारत में वर्णित नरकातारी अन या अनकर तीर्थ किस नदी के किनारे है? नरकातारी जो है वो आ, किस नदी के किनारे पर है? सरस्वती नदी के किनारे पर है ये। नेक्स्ट है, यमुना नदी के साथ हरियाणा के किस किस जिले की सीमा लगती है? यमुना नदी के साथ, तो यमुना के साथ यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद और पलवल। ठीक है, इन सभी राज्यों की सीमाएं लगती हैं, सॉरी सभी जिलों की सीमाएं लगती हैं। ओके, अगला देखिए, गुड़गांव में नए औद्योगिक नगर क्षेत्र के अंतर्गत कितना क्षेत्रफल शामिल होगा? तो आंसर होगा पंद्रह सौ एकड़। अग्रोहा धाम किस कारण से पूरे भारत में जाना जाता है? तो अग्रोहा धाम जो है वो महाराजा अग्रसेन के कारण जो है पूरे भारत में जाना जाता है। चालीस हाफिज का मकबरा हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये मकबरा जो है ये है हिसार में।
हरियाणा सरकार में मंत्री अनिल विज किस चुनाव क्षेत्र से संबंधित है? तो अनिल विज जो हैं स्वास्थ्य मंत्री हैं, जो अंबाला कैंट से रिलेटेड है ये। हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना किसने की? बंसीलाल ने की। नेक्स्ट है, ताजेवाला नामक स्थान से हरियाणा की कौन सी नहर निकाली गई है? तो ताजेवाला जो नामक स्थान है ये कहाँ पर है? यमुना नगर में है, और उससे कौन सी नहर निकलती है? यमुना नहर। ओके, उत्तर पश्चिमी यमुना नहर। नेक्स्ट देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने हरियाणा के रेवाड़ी पहुंचने पर सर्वप्रथम क्या प्रारंभ किया? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने जब वो रेवाड़ी पहुंचे थे तो उन्होंने सबसे पहले क्या बनवाया? गौशाला बनवाई थी। ठीक है, हरियाणा के करनाल में प्रसिद्ध झील का नाम क्या है? करण झील है, हरियाणा के करनाल में है ये। महाभारत काल में हरियाणा कौन से नाम से जाना जाता था? महाभारत काल में हरियाणा को बहुधान्यक नाम से, बहुधान्यक नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, महम किला हरियाणा के किस जिले में स्थित है? महम किला जो है वो हरियाणा के रोहतक जिले में है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जुई नहर द्वारा प्रमुखतः हरियाणा के किस जिले में सिंचाई होती है? जुई नहर द्वारा जो है हरियाणा के भिवानी जिले में सिंचाई होती है, तो ये याद रखिए। सब आकाशवाणी रोहतक की स्थापना कब हुई थी? सबसे पहले जो है आकाशवाणी की स्थापना जो हुई थी वो रोहतक में ही हुई थी और स्थापना हुई थी 8 मई 1976 को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अति प्राचीन वट वृक्ष जिसे गीता ज्ञान से संबंधित माना जाता है ये कहाँ पर है? तो ये वट वृक्ष जो है ये कहाँ पर है? ज्योतिसर में। हरियाणा की कौन सी नदी पर रेणुका, किशाऊ और लखवार व्यासी बांध बनाए गए हैं? तो ये तीनों ही बांध जो है वो यमुना नदी पर बनाए गए हैं। कौन सी नदी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की मध्य सीमा बनाती है? तो यमुना नदी है जो हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच में सीमा बनाती है। ठीक है, बॉक्सिंग का पावर हाउस हरियाणा के किस नगर को कहा जाता है? तो बॉक्सिंग का पावर हाउस कहा जाता है भिवानी को। सोनीपत जिले के खेड़ी गुज्जर गांव में कौन सा तीर्थ है? तो खेड़ी गुज्जर गांव में है सतकुंभा तीर्थ। हरियाणा की लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? 10 है हरियाणा में लोकसभा सीटें। पिंजौर में स्थित गार्डन का नाम क्या है? यादवेंद्र गार्डन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंदा बहादुर ने किस गुरु के कहने पर संन्यास छोड़कर युद्ध किए? गुरु गोविंद सिंह के कहने पर। श्री दीनानाथ बत्रा का किस क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान है? तो इनका जो सर्वाधिक योगदान है दीनानाथ बत्रा जी का वो है शिक्षा में। ठीक है, हरियाणा में कौन सी लोकसभा सीट आरक्षित है? तो लोकसभा सीट आरक्षित हैं जो वो है अंबाला और सिरसा की। ठीक है, काकरोई माइक्रो जल विद्युत परियोजना, ककरोई है सॉरी, किस नहर पर बनी है ये? पश्चिमी यमुना नहर पर। हरियाणा सरकार में मंत्री कृष्णपाल पवार किस चुनाव क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये है रिलेटेड इसराना से। हरियाणा तिलक साप्ताहिक पत्रिका के संपादक कौन थे? नेकीराम शर्मा।
नाहड़ वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा के किस जिले में है? नाहड़ वन्यजीव अभ्यारण्य है रेवाड़ी में। पिंजौर में स्थित गार्डन का नाम क्या है? पिंजौर में है यादवेंद्र गार्डन। नाहड़ जो है वो कहां पर है? रेवाड़ी में। HMT Hindustan machine tools limited किस नगर में स्थित है? ये है पिंजौर में। धारूहेड़ा औद्योगिक क्षेत्र किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? दिल्ली जयपुर के, जो है उस पर स्थित है ये नेशनल हाईवे पे। कुरुक्षेत्र जिले में सरकारी मिल किस स्थान पर है? सरकारी मिल है शाहबाद में। तीज का त्योहार किस महीने में आता है? सावन के। काला तीतर पर्यटन स्थल हरियाणा के किस जिले में है? ये है सिरसा जिले में। खालसा पंथ की स्थापना किस महीने में हुई? खालसा पंथ की स्थापना हुई थी वैशाख के महीने में। भारत के सारे शिल्पी व कलाकार हरियाणा के किस मेले में भाग लेते हैं? तो वो लेते हैं सूरजकुंड क्राफ्ट मेला, जो कहाँ पर लगता है? फरीदाबाद में एक से पंद्रह फरवरी के बीच। हरियाणा में सदा बहने वाली नदी कौन सी है? यमुना। इसे क्या कहते हैं? बारहमासी नदी भी कहते हैं, ठीक है, जो सदा बहती है। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में संघ का प्रारंभ किस कलाकार में माना जाता है? तो संघ का प्रारंभ किसने किया था? किशनलाल भट्ट ने। घरौंडा नगर हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये है करनाल में। हरियाणा के किस जिले में जनगणना 2011 के अनुसार महिला साक्षरता दर न्यूनतम है? तो महिला साक्षरता दर न्यूनतम है मेवात में। नाहड़ वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा जिले के किस जिले में, सॉरी हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये है रेवाड़ी में। ब्रह्म सरोवर तीर्थ जो है ये है कुरुक्षेत्र में। कौन सी नदी शिवालिक पर्वत श्रृंखला से निकलती है? शिवालिक पर्वत श्रृंखला से निकलने वाली नदियां हैं मारकंडा, सरस्वती और घग्गर। ओके, हरियाणा की राजभाषा कौन सी है? Hindi. हड़प्पा सभ्यता से संबंधित राखी गढ़ी किस जिले में है? राखी गढ़ी है हिसार में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतरराष्ट्रीय और अलायंस का मुख्यालय हरियाणा के किस नगर में स्थापित है? गुरुग्राम में है ये। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा हरियाणा के किस विश्वविद्यालय की नींव रखी गई? कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की, ठीक है। हरियाणवी फिल्मों के सफल नायक कौन माने जाते हैं? जगत जाखड़ को जो है सफल नायक माना जाता है हरियाणा की फिल्मों का। जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा के किस जिले में महिला साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो ये है गुड़गांव में। गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र हरियाणा में किस स्थान पर है? पिंजौर में। आदि बद्री का संबंध किस पवित्र नदी से माना जाता है? ये माना जाता है सरस्वती नदी से। हरियाणा के किस जिले में खनिज संसाधनों की प्रमुखता है? खनिज संसाधन सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? महेंद्रगढ़ में पाए जाते हैं ये। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पानीपत से किस अभियान की शुरुआत की थी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की। कोहिनूर पत्र के संपादक कौन से स्वतंत्र सेनानी थे? बालमुकुंद गुप्ता। अकबर के समय रेवाड़ी के शासक कौन थे? हेमचंद्र। हरियाणा की टांगरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो टांगरी नदी का जो उद्गम स्थल है वो है मोरनी पहाड़ियां। कहाँ पर ये? पंचकुला साइड है ये मोरनी पहाड़ियां, ठीक है।
हरियाणा के पशुपालन एवं डेयरी विभाग ने पशुधन बीमा योजना के अंतर्गत मवेशियों को शामिल करने का लक्ष्य निर्धारित किया एक लाख रुपए, ठीक है, सॉरी एक लाख मवेशियों को। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय दुग्ध उत्पादन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? करनाल में। हरियाणा सरकार में मंत्री नरबीर सिंह किस चुनाव क्षेत्र से संबंधित हैं? बादशाहपुर से। सुल्तानपुर पक्षी विहार हरियाणा के किस जिले में है? गुड़गांव में है ये। हरियाणा के गठन के समय कितने जिले थे? सात जिले थे जब हरियाणा बना था। बीर बारा वन्य जीव अभ्यारण्य जींद में है। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? हेमचंद्र। महिला पर्वतारोही जिसने दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की, संतोष यादव। थानेसर नामक स्थान किस राज्य की राजधानी रहा? ये हर्षवर्धन की राजधानी रहा है। हरियाणा किसान आयोग का वर्तमान में मुख्यालय कहाँ स्थित है? सॉरी स्थित है पंचकुला में। नेक्स्ट देखिए, खिलाड़ी राममेहर सिंह का संबंध किस खेल से है? तो ये रिलेटेड है कबड्डी से। अंतरिक्ष अभियान में कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। इनफैक्ट सारे क्वेश्चन ये जो है ये एग्जाम में पूछे गए, बट ये दो या तीन बार रिपीट हुआ एग्जाम में। तो कल्पना चावला की मृत्यु हुई थी एक फरवरी दो हजार तीन में। कहाँ की रहने वाली, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? करनाल में हुआ था इनका जन्म, ठीक है। अगला देखिए, हरियाणा में राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? पांच सदस्य, लोकसभा में दस होते हैं। हरियाणा में भैंस की कौन सी नस्ल प्रसिद्ध है? मुर्रा। हरियाणा के प्रथम राज्यपाल धर्मवीर। हरियाणा दिवस एक नवंबर को। हरियाणा की प्रसिद्ध खिलाड़ी गीता जुत्सी का संबंध किससे है? एथलेटिक्स से। मांझी साहब गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? अंबाला में। राजीव गांधी एजुकेशन सिटी की स्थापना किस स्थान पर हुई? ये हुई है सोनीपत कुंडली में, ठीक है। अशोक स्तंभ की लिपि क्या है? ब्राह्मी। सती सॉरी संदेश साप्ताहिक पत्रिका की शुरुआत किसने की थी? नेकीराम शर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Hindi के बाद हरियाणा की दूसरी राजभाषा कौन सी है? तो Hindi के बाद जो है हरियाणा की दूसरी राजभाषा है पंजाबी। कौन सा राज्य हरिया, हरियाणा के पूर्व में है? कौन सा राज्य है सॉरी हरियाणा के पूर्व में है? तो वो है उत्तर प्रदेश। हरियाणा के कौन से मुख्यमंत्री उप प्रधानमंत्री बने? चौधरी देवीलाल जी। कौन सा राज्य हेमू के नाम से प्रसिद्ध था? समार, ठीक है सॉरी यहाँ पे राज्य नहीं, कौन सा राजा हेमू के नाम से प्रसिद्ध था? तो सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य। क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा राज्य का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? फरीदाबाद। बड़खल झील एक प्राकृतिक झील है जो कि हरियाणा राज्य के फरीदाबाद में है। राजा हर्षवर्धन ने कुरुक्षेत्र के पास थानेसर में अपनी राजधानी स्थापित की थी सातवीं शताब्दी ईस्वी में।
राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्थान एनडीआरआई मुख्यालय का स्थानांतरण करनाल में किस वर्ष हुआ था? 1955 में। हरियाणा राज्य के कृषि मंत्री कौन है? ओपी सॉरी ओम प्रकाश धनखड़ यानी कि ओपी धनखड़। कौन सा जिला हरियाणा का बाईसवां जिला घोषित किया गया? चरखी दादरी। पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर के विरुद्ध कौन लड़ा था? इब्राहिम लोदी। नेक्स्ट देखिए, इन राज्य अथवा संघ शासित क्षेत्र में एक अभय उच्च न्यायालय है, हरियाणा, चंडीगढ़ और पंजाब। ठीक है, 1756 से सत्तावन के दौरान हरियाणा राज्य किसके नियंत्रण के अधीन था? मराठों के। हरियाणा के पंडित नेकीराम शर्मा ने संदेश पत्रिका का आरंभ किस भाषा में किया था? Hindi भाषा में। ओके, तो ये थे हरियाणा से रिलेटेड हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं। ओके, नेक्स्ट हंड्रेड क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you so much.